अश्पाइस जेट को बम से उराने की धमकी मिलने के बाद दरभंगा परसासन की उरी निंद बता दे कि दरभंगा एरपोर्ट से हवाई सेवा शुरू है और दरभंगा एरपोर्ट से मातर एक अश्पाइस जेट की फ्लैट की सेवा चल रही है जिसे उराने की धमकी दी गई बता दे कि दर्भंगा से दिली जाने वाले फ्लैट में सवार यात्रियों को फिर से चेकिंग की गई और उतार करके जहां एरपोर्ट पर ही उतार दी गई और उसका चेकिंग की गई बता दे कि एक्स हैंडिल से बीमान को उराने की धम की दी गई जहां दिल्ली से दरभंगा आने वालियो एसपैस जेट फलैट S.G. 476 को बम से उराने की धमकी मिलने के बाद से दरभंगा एरपोर्ट पर अरकम मच गया जहां सनी बार की दोपर मामला सामने आया सूचना पर सदर S.D.O. विकास कुमार और S.D.P.O. अमीत कुमार मभी क्योटी और सहित कई थाने के पुलीस जो है पहुँची जहां फलैट से यात्रियों को उतारने के बाद करीब धाय घंटे तक गहन जांच की गई हलाकि ऐसा कुछ भी ब्रामद नहीं हुआ इससे दोपहरवाद की सवी फलैटे जांच के बाद ही दरभंगा एरपोर्ट से गंतवबे के लिए उरान भरी दरभंगा से दिल्ली जाने वाली फलैट जो डेर वजे के जगह जांच के बाद जो है चार वजे दरभंगा एरपोर्ट से उरान भरी वहीं हैदराबाद की फलैट जो दो बज कर पचपन मिनट की जगह जो है पांच बज कर नौ मिनट में उरान भरी दरभंगा से दिली के लिए एसपैस जेट की दूसरी फलाइट जो है तीन बच कर 45 मिनट के जगा चार बच कर 19 मिनट में उरान भरी बताने की सदर हड़ी प्यो ने बताया कि जिस एक्स हैंडल से विमान को उराने की धमकी दी गई थी उसकी जाज चल रही है बताया जा रहा है कि दोपर 1 बज़े के बाद धमकी के संग्यान के मामला आने के बाद दरभंगा एरपोर्ट पर एसपैस जेट की अधिकारियों को सुचित किया गया तब तक दिल्ली से दरभंगा की फ्लैट एरपोर्ट पहुँच चुकी थी इसके आने के बाद यहां जो है बारव बज कर पैंतालिस मिनट है सारे पैसंजर को आने के बाद जो है समान के साथ बाहर जा चुके थे फिर सतरकता ब्रत्ते हुए कमीटी का गठन किया गया जिसमे एरपोर्ट के अधिकारी भी थे सभी की मिटिंग हुई इसके बाद दरभंगा से दिल्ली जाने वाली फ्लैट SG 8477 में सबार यात्रियों को वापस लागरपुना चेकिंग की गई धमकी देने वाले पांच फ्लैट में बम होने की सूचना दे थी जिससे एक दरभंगा की थी दो घंटे विलम से पहुची हैदराबाद की फ्लैट जानकारी का अनुशार दरभंगा एयरपोर्ट से दस विबानों का आवा गमन हुआ हैदराबाद की फ्लैट दो घंटे से अधिक विलम से पहुची अराम से अराम से जानकारी यह प्लैट फूई है कि एक ट्वीट जिसमें स्पाइस जेट को टैब किया गया था उस ट्वीट की जानकारी आज विल्ली एरपोर्ट पर स्पाइस जेट के जो मेन कंट्रोलिंग सेंटर है उसके इंजनिरियर विंग को हुई ट्वीट करने का टाइमिंग है बारा बच के एक मिनट आज दो पर का ट्वीट को उनके संग्यान में आने के बाद दरवंगा एरपोर्ट पर जो स्पाइस जेट के अधिकारी है उन्हें सुचित किया गया यह जानकारी लगबग एक बिजे के बाद प्राप प्राप थे ए और लगबग एक बच के चौतीस मिनट यहां सुचना प्राप दोई तब तक उस इंकमिंग फ्लाइट के सारे पैसेंजर्स यहां अराइव करके अपने बैगेज के साथ एरपोर्ट से लगबग बाहर निकल चुके थे फिर भी डियू दिखाते हुए जो प्रक्रिया होती ह सेफ्टी के नॉर्म्स और प्रोटोकॉल्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग यहां पर कमिटी का अगठन किया गया इसमें एरपोर्ट के कैसो अफसर्स थे एरलाइन के अफसर्स थे अधिकारियों की मौझूद्गी में बीटेल मीटिंग होई और जो वापस दरवंगा टु देली जाने हाली फ्लाइट थी स्पाइस जेट की अश्जी 8477 उसके पैसंजर्स को एक्स्टा प्रिकॉशन के तौर पर वापस लाकर रीचेकिंग की गई रीचेकिंग के कारण टाइम रेशेडूल हुआ है रीचेकिंग होने के बाद उन्हें वापस फ्लाइट को यहां स सट्राइट पैस्ट का यह फ्लाइट अब बसक्ता उठेयों पश्लाइट यह रीचेकिंग करते हैं लेकिन फ्लाइट सेफली लान्ड हो चुकी है पैसंजर्स पाहर जा चुके हैं वह फ्लाइट जो आई थी दिले से वह आपस दिले जा रही एक सांधर हुड़ा कुछ नहीं से महां जाए कि फैक कॉल माना जाए कि तहां से आया कुछ पतार तुला से भी था